नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Nicky blog में। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hanuman jayanti 2021 के बारे में। जी हाँ दोस्तों दोस्तों वास्तु के अनुसार आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जहां पर आप हनुमान जी की मूर्ति रखने से नेगेटिविटी अर्थात नकारात्मकता आपके घर में परि, पर, नहीं, प्रवेश नहीं कर पाएगी। और आपको मालूम ही है दोस्तों, अगर नेगेटिविटी नहीं रही हमारे घर में तो किसी भी प्रकार की रोग संबंधी समस्या, धन की कमी, ये सब जैसे चीज़ हमारे घर में होगा ही नहीं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है हनुमान जी कलयुग के देवता हैं। तो चलिए वीडियोस को ज़्यादा विराम ज़्यादा विराम ना देते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, hanuman jayanti हिंदू पर्व है और चैत्र माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन हनुमान जी का जन्म माना जाता है। दोस्तों, कलयुग में सबसे प्रभावशाली देवताओं में hanuman jayanti और हनुमान जी को माना जाता है। दोस्तों, इस भीषण भयंकर महामारी के प्रकोप से अगर आपको बचना है तो दोस्तों आइए जानते हैं कुछ उपाय। दोस्तों, hanuman jayanti को लोग हनुमान मंदिर में दर्शन हेतु जाते हैं। कुछ लोग व्रत की धारण कर बड़े उत्सुक और जोश के साथ समर्पित होकर पूजा करते हैं। चूंकि यह कहा जाता है कि हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी हैं, इसलिए इन्हें जनेऊ भी पहनाई जाती है। हनुमान जी की मूर्तियां पर सिंदूर और चांदी का जो कर्क भी अर्थात जो चांदी का कड़ा रहता है दोस्तों, वो भी कहीं-कहीं चढ़ाने का विधान है। कहा जाता है दोस्तों कि राम जी की लंबी उम्र के लिए हनुमान जी ने माता सीता के कहने पर पूरे शरीर में सिंदूर लगाया। इसी कारण उन्हें सिंदूर चढ़ाना बहुत ही अच्छा दिन माना जाता है, बहुत ही अच्छा शुभ माना जाता है, इसलिए इसे चोला भी कहते हैं। इस वर्ष दोस्तों hanuman jayanti 27 अप्रैल को पड़ रही है दोस्तों। ऐसे में हम, हम वास्तु के अनुसार कुछ ऐसे टिप्स आज के वीडियो में आपसे शेयर कर रहे हैं जिसके अपनाने से नेगेटिविटी आपके घर में ऐसे ही दूर हो जाएंगी दोस्तों। दोस्तों, राम जी के पैरों में बैठे हनुमान जी, घर में राम जी के पैरों में बैठे हनुमान जी की तस्वीर अगर आपको मिले तो इसको मुख्य द्वार के सामने अवश्य लगाएं। इसे परिवार के सदस्यों में प्रेम, आत्मविश्वास और नेगेटिविटी जो दोनों एक दूसरे के प्रति है वो कम होएगी। कीर्तन करते हनुमान जी परिवार के सदस्यों में धार्मिक भावना बनाए रखने के लिए बहुत ही शुभ कारक में चित्र माना जाता है। अतः कीर्तन करते हुए हनुमान जी का फोटो मिले तो उसे घर के सामने, प्रवेश द्वार के सामने न डाइनिंग हॉल में अवश्य लगाए। पर्वत उठाए हनुमान जी, घर में हनुमान जी की ये तस्वीर लगाने से अदम्य साहस और बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस का विकास होता है दोस्तों।
हवा में उड़ते हुए हनुमान जी जीवन में सफलता, उमंग और उत्साह पाने के लिए चित्र लगाने से बहुत फायदा मिलता है। विशेषकर विद्यार्थियों को अपने कमरे में ये तस्वीर अवश्य लगाना चाहिए, जिससे अंदर कारण उनके अंदर पॉजिटिविटी का संचार होए। दोस्तों, लाल रंग के हनुमान जी घर की दक्षिण दिशा में लाल रंग के हनुमान जी की बैठी हुई मुद्रा में चित्र लगाने से भी नेगेटिविटी दूर होती है। तो दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी अगर आपको पसंद आई होगी तो चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर हमें मोटिवेट करते रहे। धन्यवाद।